नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 27 अक्टूबर 2023 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शुक्रवार का है, शोभन नाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, शरद ऋतु है, अश्विन महीना है, शुक्ल पक्ष की तेरहवीं तिथि है, नक्षत्र उत्तरा भाद्रपदा है, योग हर्षण है। दिन का जो करण है वह तैतिल है और जो रात का करण है वह वनी है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह सात बजकर चौवन मिनट से लेकर नौ बजकर उन्नीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से लेकर बारह बजकर चौंतीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर बारह बजकर दस मिनट तक और यमगंड काल दोपहर तीन बजकर एक मिनट से लेकर चार बजकर छब्बीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा संपूर्ण दिन मीन राशि में भ्रमण करेगा। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आज का जो दिन है थोड़ा महत्वपूर्ण साबित होगा। आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। आज आपकी जो मानसिकता है वो थोड़ी अस्थिर रहने की संभावना ज़्यादा बन रही है। उसी प्रकार आज के दिन थोड़ा घूमना फिरना भी ज़्यादा हो सकता है। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए सामान्य साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा, वृषभ राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण होगा और काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी भी साबित होगा। आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। आपके जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकते हैं, कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आज का जो आपका दिन है काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण काम आज के दिन आप हाथ में ले सकते हो। जो सहकर्मी है या फिर आपके जो वरिष्ठ होंगे उनसे आपको काफ़ी अच्छी सहायता मिल सकती है। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आज का आपका जो दिन है काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा और लकी डे भी साबित होगा। खास करके जो भी काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार आज के दिन थोड़ा घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। जो काम आपके नहीं हो रहे हैं, जिसमें बहुत प्रॉब्लम आ रही है, वो काम आज के दिन आप हाथ में ले सकते हो, वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। आज आपका जो एटीट्यूड होगा वो भी काफ़ी पॉजिटिव देखा जाएगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि, वो है सिंह राशि। सिंह राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। स्वास्थ्य की छोटे मोटे समस्याएं आज आपके सामने आ सकती है, लेकिन आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। अनपेक्षित लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हार्मनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी, लेकिन स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। स्वास्थ्य स्वास्थ्य की समस्याएं सामने आ सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आज का जो दिन है थोड़ा महत्वपूर्ण साबित होगा। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ पॉजिटिव बातें आज के दिन हो सकती है, लेकिन आपके जो गुप्त शत्रु होंगे उस पर उन पर थोड़ा सा नज, थोड़ी नज़र रखनी होगी। स्वास्थ्य के बारे में भी थोड़ा ध्यान देना होगा। स्वास्थ्य के रिलेटेड किसी भी प्रकार की अगर समस्याएं सामने आ, आती है तो तुरंत उस पर काम करना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए, शुभ फलदायी भी साबित होगा। आज का जो दिन है आपको भाग्य के साथ काफ़ी अच्छा मिलता हुआ नजर आएगा। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ आज आपकी जो रिलेशनशिप है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आज का जो दिन है आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। आज के दिन आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। घर के जो लोग हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। काफ़ी स्टेबल माइंडसेट आज आपका देखा जाएगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आज का जो आपका दिन है काफ़ी बिजी डे साबित होगा। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो और वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है। उसी प्रकार आज का जो दिन है, आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण होगा, काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी भी साबित होगा। भाग्य का साथ आज आपको काफ़ी अच्छा मिलता हुआ नजर आएगा। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हैं तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आप दोनों में जो हारमोनी है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 27 अक्टूबर 2023 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।